आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, हमारे पास एक क्वेश्चन है y square equal to four b x minus c and y square equal to eight a x have common normal then a b c is. उसके लिए हमारे पास चार ऑप्शन दिए गए हैं। चलिए तो इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करना चालू करते हैं। अगर हमारे पास कर्व दे रखा है y square equal to eight a x, तो उसके रिस्पेक्ट में हमारे पास जो इक्वेशन ऑफ नॉर्मल है वो हमारे पास क्या होगी, नॉर्मल हमारे पास यहाँ पे हो जाएगी y equal to m x minus four a m minus two a m cube. ये इस कर्व के रिस्पेक्ट में हमारे पास इक्वेशन ऑफ नॉर्मल हो गई। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट कर्व हमारे पास क्या है, y square equal to four b x minus c. तो as per general equation of normal से हम यहाँ पे इसके लिए नॉर्मल निकालने का ट्राई करें तो वो हमारे पास क्या होगी, इसका स्लोप डिफरेंस होगा, तो यहाँ पे आ जाएगा m dash x minus c minus यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा टू बी एम डैश और यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा टू बी एम क्यूब। अब यहाँ पे ये हमारे पास इक्वेशन ऑफ नॉर्मल हो गई। अब अगर हम यहाँ पे देखें तो ये जो इक्वेशन वन हमारे पास आई है और इसको हम नाम दे दें इक्वेशन टू, तो इक्वेशन वन एंड इक्वेशन टू तो हमारे को एक ही नॉर्मल रिप्रेजेंट कर रही है क्योंकि दोनों के पास कॉमन नॉर्मल है। तो यानी इक्वेशन वन से और इक्वेशन टू से दोनों से कॉमन नॉर्मली हमारे पास आनी चाहिए। तो हम क्या करेंगे, कंपेयरिंग इक्वेशन वन एंड टू, तो हम क्या करेंगे, इनके कोएफिशिएंट्स को कंपेयर कर देंगे। तो ये हमारे पास आ जाएगा वन बाय वन और फिर यहाँ पे हमारे पास नेक्स्ट क्या होगा, x के लिए जो हमारे पास होगा m बाय एम डैश, फिर हमारे पास क्या होगा, जो हमारा कांस्टेंट है उसकी अगर हम बात करें तो वो हमारे पास क्या होगा, minus four a m minus of four a m plus two a m cube upon यहाँ पे हमारे पास क्या आ जाएगा, minus of m dash c plus two b m dash plus b m dash cube. तो यहाँ से अगर हम देखें तो ये माइनस माइनस कैंसिल और हमारे पास क्या आ जाएगा, यहाँ से एक तो हमारे पास आ जाएगा कि जो m है वो इक्वल टू है m डैश के। नेक्स्ट हमारे पास क्या आ जाएगा, नेक्स्ट इक्वेशन जो हमारे पास आएगी वो हमारे पास आएगी M dash C plus two B M dash plus B M dash cube equal to four A M plus two A M cube. ये हमारे पास यहाँ पे इक्वेशन आएगी। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो अब एम डैश को एम से रिप्लेस कर दें तो ये हमारे पास आ जाएगी M C plus two B M plus B M cube equal to four A M plus two A M cube. So अब हम यहाँ से क्या देखेंगे कि जो ये हमारा लेफ्ट हैंड साइड वाला पार्ट है इसको हम राइट हैंड साइड में शिफ्ट कर दें तो ये हमारे पास क्या आएगा, ये हमारे पास आएगा four A M plus two A M cube minus यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा B M cube minus two B M minus M C equal to zero. तो ये हमारे पास यहाँ पे इक्वेशन आ गई है। नेक्स्ट हम क्या करेंगे, नेक्स्ट यहाँ से हम देखेंगे तो यहाँ पे हम कॉमन लेने का ट्राई करेंगे। तो अगर हम यहाँ से m कॉमन ले लें तो हमारे पास इक्वेशन क्या बचती है, यहाँ पे m स्क्वायर भी कॉमन ले लें तो ये हो जाएगा टू ए माइनस बी और बाकी रेस्ट इक्वेशन हमारे पास होगी four A minus two B minus C equal to zero. तो हमारे पास क्या इक्वेशन आ गई, m into M square two A minus B plus four A minus two B minus C equal to zero. ये हमारे पास इक्वेशन आ गई। तो यहाँ से अगर हम केस वन लें तो मान लेते हैं कि हमारा m जो है वो एक बार के लिए इक्वल टू ज़ीरो है, क्योंकि दो ही पॉसिबिलिटी है कि एक तो हमारा m ज़ीरो हो जाए या दूसरा वाला हमारे पास केस है कि हमारा m not equal to zero हो जाए और जो ये वाला पार्ट है जो इसके मल्टीप्लिकेशन में है वो हमारे पास ज़ीरो हो जाए। तो फर्स्ट केस हम कंसिडर करते हैं m अगर ज़ीरो है तो m अगर हमारे पास ज़ीरो है तो जो हमारी x एक्सिस है, क्योंकि m ज़ीरो होने पे y भी हमारा y इक्वल टू ज़ीरो हमारे पास नॉर्मल की इक्वेशन आ जाएगी। इसका मतलब क्या हो गया कि जो x एक्सिस है हमारा वो कॉमन नॉर्मल है। तो अगर x एक्सिस हमारा कॉमन नॉर्मल है तो फिर जो सारे ऑप्शन है हमारे वो करेक्ट हो जाएंगे, ऑल ऑप्शंस आर करेक्ट. पर हम इस केस को नहीं लेंगे और केवल एक स्पेसिफिक ऑप्शन के लिए जाएंगे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए हम केस टू पे जाएंगे और केस टू हमारे पास क्या कह रहा है, केस टू हमें कह रहा है कि जो एम स्क्वायर की हमारी वैल्यू है, सबसे पहले तो ये कह रहा है कि m को हम कंसिडर करें कि m not equal to zero है, और दूसरा हमारे को ये कह रहा है वो कि जो एम स्क्वायर है हमारे पास उसकी वैल्यू हमारे पास कंसिडर की जाए बराबर two B plus C minus four A upon two A minus B.
और यहाँ पे अगर हम देखें तो ये m स्क्वायर की वैल्यू है तो ये तो ग्रेटर देन ज़ीरो होनी ही चाहिए। तो अगर हम अब केवल इस इक्वेशन के स्पेसिफिक हो जाएं, इस इक्वेशन हम स्पेसिफिक हो जाएं, तो ये हमको बोल रहा है कि यहाँ पे इसको हम सॉल्व करें तो ये हमें बोल रहा है कि यहाँ पे ये जो two b minus four a है तो यहाँ से हम टू कॉमन ले लेते हैं, तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, ये हमारे पास या माइनस टू कॉमन ले लेते हैं तो इससे हमारे पास क्या आ जाएगा, two a minus b plus c by two a minus b greater than zero. तो ये हमारे पास क्या आ गया, यहाँ से हमारे पास आ गया c by two a minus b minus two greater than zero. तो ये इक्वेशन हमारे पास सेटिस्फाई करनी चाहिए। अब हम अगर हर ऑप्शन को चेक करें तो हमारे पास ऑप्शंस क्या क्या दे रखे हैं, one by two comma two comma zero, one comma one comma three, one comma one comma one, one comma three comma two. तो यहाँ पे इस इक्वेशन को ओनली वन ऑप्शन सेटिस्फाई करेगा और वो जो ऑप्शन सेटिस्फाई करेगा वो है हमारा ऑप्शन टू, जो कि है वन कॉमा वन कॉमा थ्री। इस इक्वेशन को वन कॉमा वन कॉमा थ्री ही सेटिस्फाई कर रहा है, तो इसलिए इस इक्वेशन का जो आंसर हमारे पास होगा वो हमारा हो जाएगा option B one comma one comma three. Hope this solution is helpful to you. Thanks for watching this video.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE MAINS और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।